तो दोस्तों, बांग्लादेश में हालात दिन ब दिन गंभीर होते जा रहे हैं। महंगाई ने आम जनता की कमर तोड़ दी है और रोजमर्रा की जरूरतों को पूरा करना किसी जंग से कम नहीं रहा। खाने पीने की चीजों की कीमतें आसमान छू रही हैं और आने वाले समय में यह संकट और भी गहराने की संभावना है। खाने पीने की वस्तुएं इतनी महंगी हो गई हैं कि लोगों को अपनी जेबें खाली करनी पड़ रही हैं। अगस्त महीने में खाद्य महंगाई दर 20 प्रतिशत के खतरनाक स्तर पर पहुंच चुकी है, जो पिछले 40 सालों में सबसे ऊंची दर है। लेकिन समस्या यहीं खत्म नहीं होती। पिछले दो महीनों में ईंधन के दामों में करीब 60 प्रतिशत का इजाफा हुआ है, जिससे खाने पीने की वस्तुओं के दाम और बढ़ गए हैं। बांग्लादेश इस समय एक गंभीर आर्थिक संकट के कगार पर है, जिसका असर हर घर में साफ देखा जा सकता है। अब सवाल यह उठता है कि क्या सरकार इस संकट से उभरने में सक्षम है या हालात और भी बेकाबू हो जाएंगे? महंगाई के आंकड़ों पर नजर डालें तो दाल की कीमतें 35 प्रतिशत बढ़ गई हैं, मीट 30 प्रतिशत महंगा हो चुका है, सब्जियों के दाम 50 प्रतिशत और फलों के दाम 40 प्रतिशत तक बढ़ चुके हैं। दूध की कीमतों में 25 प्रतिशत की वृद्धि हुई है और अंडे तथा चाय पत्ती की कीमतें 233 प्रतिशत तक पहुंच गई हैं। हालात इतने खराब हो गए हैं कि कई परिवारों को एक वक्त का खाना खाकर गुजारा करना पड़ रहा है। आटे के दामों में भी 60 प्रतिशत की वृद्धि हुई है, जिससे रोटी खाना भी चुनौती बन गया है। इस आर्थिक संकट का एक बड़ा कारण भारत द्वारा बांग्लादेश को निर्यात बंद करना है। अगर आपको श्रीलंका के हालात याद हों, जब भारत ने कुछ समय के लिए श्रीलंका को पेट्रोल और डीजल का निर्यात बंद कर दिया था, तो वहां की जनता सड़कों पर उतर आई थी और सरकार तक बदल गई थी।
You all to this ceremony where we have witnessed some shine.
श्रीलंका जैसे देश में लोग अपनी आमदनी का 30 प्रतिशत खाने पीने पर खर्च करते हैं, तो आप सोच सकते हैं कि बांग्लादेश में हालात कितने गंभीर हो सकते हैं। क्या बांग्लादेश भी उसी राह पर चल पड़ा है? इस संकट की पूरी जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिए। आगे बढ़ने से पहले अगर आप मानते हैं कि भारत ने बांग्लादेश को घुटनों पर ला दिया है, तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखें। दरअसल मोहम्मद यूनुस बांग्लादेश के प्रधानमंत्री तो बन गए हैं, लेकिन अपने ही देश की गरीब जनता की मदद करने में नाकाम साबित हो रहे हैं। हालात अब इतने गंभीर हो चुके हैं कि बांग्लादेश भारत से कर्ज माफी की गुहार लगाने के लिए तैयार हो चुका है। महंगाई ने लोगों का जीवन दूभर कर दिया है। मीट के दाम लगभग तीन गुना बढ़ चुके हैं और अब लोग मीट की जगह कटहल जैसी चीजों का उपयोग करने पर मजबूर हो गए हैं।
मछली, जो Bangladesh के भोजन का अहम हिस्सा है, मिलना बेहद मुश्किल हो गया है। डीजल की आसमान छूती कीमतों ने मछुआरों के लिए समंदर में नाव लेकर जाना और मछली पकड़ना लगभग असंभव बना दिया है। इस कारण से लोग खाने पीने में कटौती करने को मजबूर हैं, जिससे बच्चों के विकास पर बुरा असर पड़ रहा है। यह स्थिति देश के भविष्य के लिए एक गंभीर संकट का संकेत है। यह किसी से छिपा नहीं है कि Bangladesh का भोजन, खासकर सी फूड, काफी हद तक भारत पर निर्भर करता है। लेकिन पेट्रोल और डीजल के महंगे होने की वजह से अब सी फूड का उत्पादन भी घटने लगा है, क्योंकि जहाजों का संचालन काफी महंगा हो गया है। Bangladesh पेट्रोलियम पदार्थों का आयात भारत से करता है और किसी अन्य देश से सस्ती कीमत पर यह आयात करना लगभग असंभव है। इस संकट ने Bangladesh को आर्थिक रूप से भारत पर और अधिक निर्भर बना दिया है। अगर भारत से पेट्रोलियम उत्पादों का आयात बंद होता है तो Bangladesh का सी फूड उद्योग पूरी तरह ठप हो सकता है। Bangladesh की सरकार इस स्थिति को नियंत्रित करने की कोशिश कर रही है, लेकिन अब तक उसकी सारी कोशिशें नाकाफी साबित हो रही हैं और इसका खामियाजा आम जनता भुगत रही है। पूरे विश्व में भारत की तेल रिफाइनिंग क्षमता चौथे स्थान पर है, जो यह दर्शाता है कि ऊर्जा उत्पादन के मामले में भारत कितनी बड़ी ताकत है। पेट्रोलियम उत्पादों के निर्यात में भारत तीसरे स्थान पर आता है, जो कोई मामूली बात नहीं है। भारत दुनिया भर के कई देशों को रिफाइन किया हुआ पेट्रोलियम बेचता है और इसका सबसे बड़ा फायदा हमारे पड़ोसी Bangladesh को मिलता है। भारत के करीब होने के कारण Bangladesh को पेट्रोलियम उत्पाद सस्ते में मिल जाते हैं, लेकिन मौजूदा हालात ने इस रिश्ते को और जटिल बना दिया है। Bangladesh के मौजूदा आर्थिक संकट ने उसे बेहद कमजोर स्थिति में ला खड़ा किया है और अगर उसे पेट्रोलियम और अन्य आवश्यक वस्तुएं चीन से मंगवानी पड़ें तो उन्हें भारी कीमत चुकानी होगी। चीन की ऊंची दरें Bangladesh की अर्थव्यवस्था को और कमजोर कर सकती है। यही कारण है कि भारत के लिए यह एक रणनीतिक अवसर बन जाता है, क्योंकि अगर भारत ने Bangladesh को रिफाइंड पेट्रोलियम का एक्सपोर्ट रोक दिया तो Bangladesh की पूरी अर्थव्यवस्था ठप हो सकती है। भारत और Bangladesh के बीच सबसे महत्वपूर्ण एक्सपोर्ट प्रोडक्ट रिफाइंड पेट्रोलियम है, जिसका मूल्य एक मिलियन डॉलर तक जाता है। अगर भारत ने इसे बंद कर दिया तो Bangladesh में महंगाई और बढ़ जाएगी और उनकी अर्थव्यवस्था हिल जाएगी। Bangladesh पिछले 26 सालों से भारत से रिफाइंड petroleum का आयात लगातार बढ़ा रहा है और इसमें हर साल लगभग 10 प्रतिशत की वृद्धि देखी जा रही है।
Ceremony where we shall witness some shining examples of India-Bangladesh bilateral.
सिर्फ पेट्रोलियम ही नहीं, बल्कि Bangladesh भारत से पैकेज्ड मेडिसिन और चावल जैसी आवश्यक वस्तुएं भी बड़ी मात्रा में मंगवाता है।
हालांकि Bangladesh में हुए हालिया राजनीतिक उथल-पुथल के बाद से दोनों देशों के बीच व्यापार में रुकावटें आ रही हैं, जो रिश्तों को कमजोर कर सकती हैं। नई सरकार द्वारा उठाए गए कदम Bangladesh के लिए नई चुनौतियां खड़ी कर रहे हैं। Bangladesh का अधिकांश कारोबार ठप हो चुका है और टेक्सटाइल इंडस्ट्री, जो उनकी सबसे बड़ी आय का स्रोत थी, भी विरोध प्रदर्शनों और कर्फ्यू के चलते लगभग बंद हो गई है। जो थोड़ा बहुत उत्पादन हो भी रहा है, वह देश के भीतर ही खप रहा है, जिससे विदेश से होने वाली कमाई लगभग शून्य हो गई है। Bangladesh का विदेशी मुद्रा भंडार, जो कभी 20 अरब डॉलर था, अब तेजी से घट रहा है। देश की स्थिति इतनी खराब हो चुकी है कि महंगाई ने लोगों की कमर तोड़ दी है और अब उनके पास रोजमर्रा की जरूरतों को पूरा करने के लिए भी पैसे नहीं बचे हैं। इसके अलावा Bangladesh पर करीब दो अरब डॉलर का कर्ज बकाया हो चुका है, जिसमें भारत की कई कंपनियां भी शामिल हैं। Bangladesh ने भारत के कई एयरपोर्ट्स और पावर जनरेशन प्लांट्स को पेमेंट नहीं किया है, जबकि ये सुविधाएं देश के लिए बेहद जरूरी हैं। अगर यह स्थिति लंबे समय तक बनी रही तो न केवल Bangladesh की आर्थिक स्थिति और खराब होगी, बल्कि भारत के साथ उसके व्यापारिक संबंधों पर भी नकारात्मक असर पड़ेगा। आज Bangladesh की हालत पाकिस्तान से भी बदतर होती जा रही है। अफसोस की बात यह है कि Bangladesh की नई सरकार भारत के विरोध में इस कदर उलझी हुई है कि उन्हें अपने देश के हित नजर नहीं आ रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Bangladesh की आर्थिक स्थिति तेजी से गिर रही है। अगर पाकिस्तान जैसे देश को भारत के एक्सपोर्ट के बिना सरवाइव करना मुश्किल हो रहा है, तो Bangladesh की स्थिति का अंदाजा लगाना कोई मुश्किल काम नहीं है। कई बांग्लादेशी एक्सपर्ट्स का मानना है कि अगर Bangladesh को अपनी बिगड़ती आर्थिक स्थिति को सुधारना है तो उसे भारत के साथ व्यापारिक संबंधों को फिर से सुधारना होगा। भारत से सस्ती दरों पर सामान मंगवाकर Bangladesh अपनी अर्थव्यवस्था को दोबारा से स्थिर कर सकता है। सवाल यह उठता है कि क्या Bangladesh की सरकार अपने अहंकार को छोड़कर सही कदम उठाएगी या फिर अपने देश को और गहरे संकट में धकेल देगी। भारत, जो एक बड़ी मार्केट है, Bangladesh के इतने करीब होने के बावजूद Bangladesh इसका पूरा फायदा नहीं उठा पा रहा है। अगर चीन और भारत सीमा विवाद के बावजूद व्यापार कर सकते हैं, तो Bangladesh को भी भारत से व्यापारिक रिश्ते सुधारने चाहिए। Bangladesh की स्थिति आज ऐसे व्यक्ति की तरह हो गई है जो पड़ोसी के बहकावे में आकर अपना ही घर जला बैठा हो।
पिछले साल की तुलना में इस साल खाने पीने की चीजें लगभग तीस प्रतिशत महंगी हो चुकी हैं और यही कारण है कि Bangladesh का निर्यात भी पहले की तरह शुरू नहीं हो पाया है। यह स्थिति गरीब देशों में अकाल जैसी समस्याओं को जन्म दे सकती है। हालांकि भारत के कारण Bangladesh को दुनिया में हो रही फूड शॉर्टेज का कोई खास असर नहीं हो रहा था, क्योंकि भारत खाद्य उत्पादन में आत्मनिर्भर है। लेकिन अब जब दुनिया भर में फूड शॉर्टेज की समस्या बढ़ रही है, तो Bangladesh जैसे छोटे देशों को इसका सीधा प्रभाव झेलना पड़ सकता है। अगर Bangladesh भारत के साथ व्यापारिक रिश्ते सुधारने की दिशा में कदम नहीं उठाता, तो उसे और भी कठिन समय का सामना करना पड़ सकता है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर साझा करें। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि यह जानकारी अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच सके। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम।